Welcome, good morning all DMLT students. तो microbiology के अंदर आज का लेक्चर आपका किसके ऊपर है? टुडेज लेक्चर ऑन, आज का लेक्चर आपका today's lecture on important questions of virology and immunity, यानी क्या है कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वायरोलॉजी के उनके ऊपर है, और क्या है इम्यूनिटी जो नया टॉपिक है microbiology के अंदर उसके ऊपर है। तो सबसे पहले देखिए कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से कौन से वायरोलॉजी के। तो सबसे पहला क्वेश्चन है describe H I V virus structure and its replication, discuss pathogenesis of AIDS, add a note on laboratory diagnosis of H I V infection. तो सबसे पहले क्या है, describe H I V virus structure, यानी सबसे पहले तो उसकी स्ट्रक्चर डिस्क्राइब करनी है, एंड इट्स रेप्लिकेशन, यानी वो रेप्लिकेशन किससे करता है, तो आपको पता है उसके अंदर ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम प्रेजेंट होता है, उससे करता है, यानी वो आरएनए से क्या है डीएनए का कॉपी स्ट्रैंड बना देता है। दूसरा है डिस्कस पैथोजेनेसिस ऑफ एड्स, यानी पैथोजेनेसिस ऑफ एड्स यानी एड्स किस कारण से होती है। तो एड्स क्या है, एचआईवी का सीवियर रूप है, सीवियर रोल है, आपको पता है। जैसे कोई एचआईवी के इन्फेक्शन के साथ अगर कोई अलग डिजीज हो जाए अलग अलग पर, जैसे माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस का इन्फेक्शन हो गया या फिर अदर न्यूमोनिया का, तो इम्यूनिटी नहीं होगी प्योर तो है। लास्ट जो स्टेज एचआईवी की वो क्या है, एड्स है, यानी साथ में opportunistic infection. Add a note on laboratory diagnosis of HIV infection, और आपको लैब डायग्नोसिस बतानी है किसकी एचआईवी इन्फेक्शन की, कि कैसे डायग्नोज कर सकते हो उसको। Next, discuss in the detail pathogenicity, यानी सबसे पहले तो आपको उसकी पैथोजेनेसिटी मतलब डिस्कस करनी है डिटेल के अंदर कि वो कौन सी डिजीज़ कोज करता है, क्या क्या रीज़न है उसके। लेबोरेटरी डायग्नोसिस, फिर क्या डिस्कस करना है आपको, लैब डायग्नोसिस, यानी लैब के अंदर इन्वेस्टिगेट कैसे करोगे। फिर डिस्कस करना है आपको and prophylaxis of hepatitis B, और उसकी प्रोफाइलेक्सिस शो करनी है, यानी सावधानियां क्या क्या, कैसे बचा सा-, बचा जा सकता है, कौन से वायरस की, हेपेटाइटिस बी वायरस इन्फेक्शन की। तो ये जो फर्स्ट दो, दो क्वेश्चन है, फर्स्ट और सेकंड, एचआईवी और हेपेटाइटिस बी, इन दो, ये दोनों क्या है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के नज़र से, क्योंकि इन दोनों क्वेश्चंस में हो सकता है दोनों भी आ जाए, लेकिन मोस्टली 95% चांसेस बनते हैं कि एक क्वेश्चन कन्फर्म आता है। Next, name of different hepatitis virus, यानी अलग-अलग हेपेटाइटिस वायरसेस के नेम बताने, नाम बताने हैं आपको। Describe any one of them in detail, और उन सभी में से एक को क्या है आपको डिटेल के अंदर डिस्क्राइब करना है, चाहे हेपेटाइटिस ए हो, बी हो या फिर सी हो, कौन सा भी हो, एक को क्या है डिस्क्राइब उसको अच्छे तरीके से करना है। तो हेपेटाइटिस के अंदर अलग-अलग क्वेश्चन आ सकते हैं वायरस से, लेकिन जिनके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है हेपेटाइटिस बी वायरस है। जैसे एचआईवी की लैब डायग्नोसिस भी पूछ सकता है शॉर्ट क्वेश्चंस के अंदर, एचआईवी की पैथोजेनेसिस भी पूछ सकता है या एचआईवी की स्ट्रक्चर पूछ सकता है, तो इनको अलग-अलग भी क्वेश्चंस को पूछा जा सकता है। और अगर लॉन्ग टर्म के अंदर ये क्वेश्चन पूछे जाएं तो जो आपके सामने लिखा हुआ 20 नंबर में आते हैं तो इस तरीके से आते हैं।
कि एचआईवी का पूरा फंक्शन पूछ लिया, यानी उसका रेप्लिकेशन वगैरह, उसकी स्ट्रक्चर, पैथोजेनेसिस और क्या एड्स क्या है, या फिर एचआईवी इन्फेक्शन की लैब डायग्नोसिस क्या है। वैसे ही हेपेटाइटिस बी वायरस का पूछ सकता है। नेक्स्ट क्या है आपके शॉर्ट नोट्स के अंदर अगर अपन देखें, यानी वायरोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चंस, जैसे डीएनए वायरसेस हो गया, तो डीएनए वायरसेस क्या होते हैं, उनमें से किसी एक वायरस का डिस्क्रिप्शन दे दिया आपने। आरएनए वायरसेस क्या है, तो आरएनए वायरसेस के बारे में पूछ सकता है पाँच नंबर के अंदर, उसके बारे में किसी एक वायरस का डिस्क्रिप्शन दे दिया कि उसके अंदर कैसी कोडिंग है, क्या प्रेजेंट है। नेक्स्ट है एच बी एस एंटीजन या ऑस्ट्रेलियन एंटीजन। तो ये आपने देखा था कि ऑस्ट्रेलियन एंटीजन जो है या फिर एच बी एस एंटीजन है वो किसके अंदर पाया जाता है, हेपेटाइटिस बी के अंदर। नेक्स्ट है वायरस इनोकुलेशन। तो वायरस इनोकुलेशन या फिर कल्चर, यानी वायरस को अपन इनोकुलेट कैसे करते हैं, उसकी ग्रोथ कैसे करवा के देख सकते हैं, वो भी पूछ सकता है। आपने देखा था एग्स के अंदर क्या है, ग्रोथ करवा सकते हैं एग की कैविटी के अंदर, या फिर क्या है सेल कल्चर हो गया कोई। नेक्स्ट है प्रोफाइलेक्सिस ऑफ एचआईवी या फिर हेपेटाइटिस वायरस, यानी एचआईवी वायरस की या हेपेटाइटिस वायरस की क्या है प्रोफाइलेक्सिस पूछ सकता है, यानी क्या क्या सावधानियां हैं उनकी। नेक्स्ट ट्रांसफ्यूज़न ऑफ एचआईवी या हेपेटाइटिस वायरस, यानी एचआईवी वायरस ट्रांसफ्यूज़ किस तरीके से होता है या हेपेटाइटिस वायरस ट्रांसफ्यूज़ किस तरीके से होता है, तो आपको पता है तीन मेथड हैं इसके, वही पेरेंटल, पेरिनेटल और सेक्सुअल, दोनों के सेम ही है। इस तरीके से क्या है आपसे शॉर्ट नोट्स के अंदर भी क्वेश्चन पूछ सकता है। इनके अंदर से डीएनए वायरस और एचबीएस एंटीजन, ये दोनों वायरस, ये दोनों क्वेश्चन और क्या है प्रोफाइलेक्सिस ऑफ एचआईवी, ये तीनों क्वेश्चन क्या है एग्जाम के अंदर आए हुए हैं। और फर्स्ट जो दो क्वेश्चन थे वो भी क्या है एग्जाम, यानी मतलब microbiology से रिलेटेड एग्जाम के अंदर मोस्टली मिलते हैं आपको। नेक्स्ट टॉपिक फिर क्या है आज का आपका इम्यूनिटी, यानी वायरोलॉजी के बाद में कौन सा टॉपिक आ जाता है, इम्यूनिटी, सेकंड टॉपिक। तो अभी तक आपने microbiology में दो टॉपिक कर लिए, एक तो पैरासाइटोलॉजी, एक वायरोलॉजी। इम्यूनिटी में देखिए, immunity is define as resistance exhibited by the host against any foreign antigen. यानी इम्यूनिटी को कैसे डिफाइन कर सकते हैं, इम्यूनिटी is define as, उसको डिफाइन कर सकते हैं यानी रेजिस्टेंस कोई विरोध किसके द्वारा, एग्जिबिटेड बाय the host, यानी किसी भी होस्ट के द्वारा विरोध किसका, अगेंस्ट एनी फॉरेन एंटीजन, यानी किसी बाहरी पार्टिकल के लिए किसी होस्ट के अंदर क्या है कोई विरोध होना, डिफेंस मैकेनिज्म होना, उसी को क्या बोलते हैं अपन, इम्यूनिटी बोलते हैं। जैसे कोई फॉरेन पार्टिकल आ गया, जैसे कोई एंटीजन आ गया डिजीज कोज करने वाला, तो उसको हमारी बॉडी किल कर देती है, वो क्या इम्यून इम्यूनिटी मैकेनिज्म है। नेक्स्ट, The ability of an organism to resist a particle infection और toxin by the action of specific antibodies और सेंसिटाइज्ड डब्ल्यू बी सी यानी वाइट ब्लड सेल, यानी किसी पर्सन या ऑर्गेनिज्म की एबिलिटी या रेजिस्टेंस यानी विरोध किसके लिए, पर्टिकुलर किसी यानी पार्टिकुलर इन्फेक्शन या टॉक्सिन के लिए, by the action of specific antibodies यानी स्पेसिफिक एंटीबॉडीज या सेंसिटाइज वाइट ब्लड सेल्स के द्वारा जो विरोध किया जाता है किसी इन्फेक्शन कोज करने वाले एंटीजन का या टॉक्सिन्स का, उसको क्या बोलते हैं अपन, इम्यूनिटी बोलते हैं। इम्यूनिटी में भी इननेट और एक्वायर्ड। इम्यूनिटी क्या है, दो प्रकार की होती है, एक तो इननेट इम्यूनिटी यानी जन्मजात इम्यूनिटी जो अपने को बर्थ से मिलती है, एक एक्वायर्ड जो जन्म के बाद में मिलती है। तो इम्यूनिटी क्या है, immunity is define as resistance exhibited by the host against any foreign antigen, यानी ह्यूमन बॉडी के द्वारा किसी चीज़ का विरोध करना, यानी किसी बाहरी पार्टिकल का विरोध करना ही क्या इम्यूनिटी है। या फिर किसी ऑर्गेनिज्म की एबिलिटी जो बाहर से आए हुए इन्फेक्शन या पॉजिटिव एजेंट या टॉक्सिन को क्या वो किल कर दे, या फिर क्या है उसका रेजिस्टेंस यानी विरोध करे, वो क्या है, इम्यूनिटी है। नेक्स्ट है इम्यूनिटी का क्लासिफिकेशन। तो इम्यूनिटी को अपन क्लासीफाई किस तरीके से करते हैं, तो इस ग्राम के ग्राफ के अंदर आप देख सकते हो कि इम्यूनिटी क्या है, दो प्रकार की होती है। एक तो इनोट इन्नेट इम्यूनिटी यानी इनबॉर्न यानी जेनेटिक फैक्टर्स के द्वारा यानी जन्मजात जो अपने को जन्म से मिलती है शुरू से, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट है एक्वायर्ड इम्यूनिटी। एक्वायर्ड यानी जन्म के बाद में मिलती है जो, उसके अंदर भी दो प्रकार की इम्यूनिटी होती है। एक तो एक्टिव यानी ओवन एंटीबॉडीज जो यानी हमारी ह्यूमन बॉडी के एंटीबॉडीज से क्या है स्टिमुलेट होती है, और दूसरा क्या है एक्वायर्ड इम्यूनिटी में क्या है एक पैसिव। पैसिव के अंदर क्या है रेडीमेड एंटीबॉडीज अपने को मिलती है, यानी हमारी बॉडी का कोई भी रोल नहीं होता। एक्टिव इम्यूनिटी में तो ह्यूमन बॉडी का रोल होता है लेकिन पैसिव इम्यूनिटी में नहीं होता। नेक्स्ट फिर एक्टिव इम्यूनिटी को दो प्रकार की इम्यूनिटी में डिवाइड किया गया, एक तो नेचुरल या फिर आर्टिफिशियल। तो नेचुरल का मतलब क्या है, एक्सपोजर टू इन्फेक्टियस एजेंट, यानी कोई इन्फेक्टियस एजेंट अपनी बॉडी के टच में आया, उसके थ्रू क्या है एंटीबॉडीज बन गई, वो क्या है लाइफ लॉन्ग है हमेशा के लिए, जैसे स्मॉल पॉक्स का इन्फेक्शन। या फिर क्या है आर्टिफिशियल इम्यूनिटी, यानी किसी जेनेटिक पार्टिकल या जेनेटिक कोड को इंजेक्ट करवा के हमारी बॉडी के अंदर जो एंटीबॉडी स्टिमुलेट की जाती है, बनाई जाती है, यानी कोई पार्ट जैसे बीसीजी यानी ट्यूबरक्लोसिस का कोई पार्टिकल इंजेक्ट कर दिया वायरस का, जिससे क्या है हमारी बॉडी ट्यूबरक्लोसिस के बैक्टीरिया के लिए एंटीबॉडीज बना लेगी, वो क्या है आर्टिफिशियल इम्यूनाइजेशन है। बॉडी तो हमारी बॉडी बनाती है लेकिन इंजेक्ट क्या है वो पार्टिकल कहाँ से किया, बाहर से। नेक्स्ट पैसिव इम्यूनिटी में क्या है नेचुरल मटेरियल मैटरनल एंटीबॉडीज, यानी पैसिव में नेचुरल क्या है, यानी जैसे प्लेसेंटा के द्वारा आईजीजी एंटीबॉडीज क्या है मदर से किस में आ जाती है फीटस के अंदर, वो क्या है नेचुरल है, वो मैटरनल एंटीबॉडीज होगी। नेक्स्ट आर्टिफिशियल, तो आर्टिफिशियल का मतलब क्या है बाहर से जो रेडीमेड एंटीबॉडीज होती हैं प्रिपेयर सौ परसेंट जो इंजेक्ट करी जा करवाई जाती है यानी एंटीबायोटिक्स, वो क्या है पैसिव आर्टिफिशियल है।
नेक्स्ट देखिए इननेट इम्यूनिटी। तो it is the resistance which individual possess by birth, यानी it is the resistance यानी यह वह विरोध है या फिर वह विरोध है which individual possess by birth, यानी ये वे विरोध होते हैं जो क्या है कोई भी पर्सन क्या है जन्म से अपने साथ रखता है, इंडिविजुअल पजेस रखता है। यानी it is virtue of his genetic constitutional makeup, ये क्या है it is virtue यानी ये किसका लाभ है, यानी उसके जेनेटिक या कॉन्स्टिट्यूशनल मेकअप का लाभ है, ठीक है। It does not depend on prior contact with foreign antigen, और इननेट इम्यूनिटी क्या है किसी भी एंटीजन के पहले टच में आने पे या कॉन्टैक्ट में आने से डिपेंड नहीं करती, वो हमेशा ही हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट रहती है। नेक्स्ट है मैकेनिज्म ऑफ इननेट इम्यूनिटी। तो सबसे पहले क्या है एपिथेलियल सरफेस। एपिथेलियल सरफेस के अंदर कौन सी आगे जैसे स्किन, स्किन आपको पता है कि बाय बर्थ यानी जन्म से ही हमारे साथ होती है, हमारी बॉडी के ऊपर प्रेजेंट होती है, और स्किन के द्वारा क्या है बाहर से एनवायरनमेंट के अंदर जो प्रेजेंट है बैक्टीरिया या फिर वायरस या पैरासाइट वो क्या है जल्दी से एंटर नहीं कर पाते हो बॉडी के अंदर, तो इसलिए क्या है ये इननेट इम्यूनिटी के अंदर इन्वॉल्व है। तो स्किन के अंदर देखिए the concentration of salt in drying sweat, the sebaceous secretion long chain fatty acids, fatty acids contribute to bactericidal activity, यानी क्या है कि, अ, साल्ट्स की कंसंट्रेशन हमारे स्वेट के अंदर या फिर सीबेसियस सिक्रेशन हो गया ग्लैंड्स का, जिसके अंदर क्या है long chain fatty acid present होते हैं, ये क्या करते हैं कॉन्ट्रीब्यूट टू बैक्टीरियोसाइडल एक्टिविटी, यानी ये ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं जो क्या है बैक्टीरिया को किल कर देती है, यानी बैक्टीरियोसाइडल एक्टिविटीज़ शो करते हैं। तो शुरू से देखिए इननेट इम्यूनिटी क्या है, it is the resistance which individual possess by birth, यानी यह वह रेजिस्टेंस विरोध है जो हमारे साथ जन्मजात से हमारे पास होता है, पजेस रखते हैं। It is virtue of his genetic constitutional makeup, ये क्या है वर्च्यू है, लाभ है, यानी क्या है फायदा है किसका, किसी पर्सन के जेनेटिक यानी उसके, उम, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशनल मेकअप का फायदा है। It does not depend on prior contact with foreign antigen, और इननेट इम्यूनिटी यानी पहले किसी, किसी एंटीजन के कॉन्टैक्ट में आने तक पर डिपेंड नहीं करती, वो हमेशा ही हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट रहती है। नेक्स्ट देखिए mechanism of innate immunity. Mechanism के अंदर क्या है सबसे पहले एपिथेलियल सरफेस। एपिथेलियल सरफेस के अंदर क्या है सबसे पहले स्किन। स्किन के अंदर देखिए the concentration of salt in drying sweat, यानी हमारे स्वेट के अंदर पसीने के अंदर क्या है साल्ट्स की कंसंट्रेशन होती है। आपको पता है साल्ट से भी बैक्टीरिया को किल किया जा सकता है। The sebaceous secretion of long chain fatty acids, fatty acids, और जो स्किन के अंदर ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है सीबेसियस, उसके द्वारा क्या सिक्रेट किए जाते हैं, long chain fatty acid secrete किए जाते हैं, जो क्या करते हैं कॉन्ट्रीब्यूट टू बैक्टीरियोसाइडल एक्टिविटी, यानी जो बैक्टीरियोसाइडल एक्टिविटीज़ को कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, यानी वो बैक्टीरियोसाइडल एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। तो the mucus, mucus secretion of respiratory tract Act as a trapping mechanism and hair like cilia propels the particle toward the pharynx where it is swallowed और कफ आउट। यानी the mucus secretion of respiratory tract, यानी जो म्यूकस का सिक्रेशन होता है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, act as a trapping mechanism, वो किसके जैसे काम करता है? एक ट्रैपिंग मैकेनिज्म के, यानी किसी चीज़ को पकड़ने के जैसे काम करता है। यानी जैसे कोई भी मतलब बैक्टीरिया या वायरस हमारे ओरल रूट के अंदर या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर चला जाता है तो वो क्या है कि इसके अंदर ट्रैप हो जाता है, म्यूकस के अंदर ट्रैप हो जाता है। और जो है एंड हेयर लाइक सीलिया, और जो हेयर लाइक सीलिया हैं वो क्या करते हैं, प्रोपल्स द पार्टिकल, यानी पार्टिकल को मूव करवाते हैं। कहाँ पे? टुवर्ड the pharynx, यानी फेरिंग्स की तरफ। Where it is swallowed और कफ्ड आउट, जहाँ पे क्या होता है कि इसको स्वाल्व कर दिया जाता है या फिर कफ्ड आउट यानी बाहर निकाल दिया जाता है, हमारी बॉडी से थूक दिया जाता है। Next intestinal tract, the mouth possess saliva which is which has an inhibitory effect on many micro organism. यानी माउथ पजेस सलाइवा, यानी माउथ के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? सलाइवा, और सलाइवा के अंदर एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं which has an inhibitory effect, जो क्या एक इनहिबिटरी यानी विरोध करती है, संदमित करती है, इफेक्ट प्रोड्यूस करती है किसके अंदर? मैनी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, यानी कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पे, छोटे पार्टिकल्स पे। And stomach contain H C L acid, और स्टमक के अंदर क्या है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रेजेंट होता है, वो भी क्या है? बैक्टीरियोसाइडल एक्टिविटीज प्रोड्यूस करता है। अगर कोई by chance micro organism mouth से सलाइवा से क्या है, सलाइवा के लिए वो रेसिस्टेंस है, अगर, अ, स्टमक में चल गया तो वो स्टमक में किससे किल हो जाता है? एच सी एल से। नेक्स्ट है कंजक्टाइवा। तो कंजक्टाइवा के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? लाइसोजाइम प्रेजेंट इन टीयर्स, यानी लाइसोजाइम प्रेजेंट होता है टीयर्स के अंदर, हैज ए बैक्टीरियोसाइडल एक्शन, और जो क्या प्रोड्यूस करता है? बैक्टीरियोसाइडल एक्शन प्रोड्यूस करता है। तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर क्या हो गया? म्यूकस सिक्रेशन हो गया, जो एक ट्रैपिंग मैकेनिज्म यानी जाल के रूप में काम में करता है, काम करता है किसी बैक्टीरिया या वायरस को पकड़ने के लिए। और हेयर लाइक जो सीलिया होते हैं वो उस पार्टिकल को क्या है, फेरिंग्स की तरफ क्या है, प्रोपल्स यानी मूव करवा देते हैं, और वहाँ से फेरिंग्स से क्या है, उस पार्टिकल को बाहर थूक दिया जाता है, एनवायरनमेंट में निकाल दिया जाता है। नेक्स्ट है इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के अंदर माउथ में सलाइवा प्रेजेंट होती है, जो नेचुरल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किल करने का काम करती है। स्टमक में एच सी एल प्रेजेंट होता है। और जो हमारी कंजक्टाइवा यानी आइज़ के ऊपर जो लेयर है उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? लाइसोजाइम प्रेजेंट होता है टीयर्स में, आंसुओं में, जो क्या है बैक्टीरियोसाइडल एक्शन शो करता है। नेक्स्ट देखिए जेनिटोनरी, जेनिटो यूरिनरी ट्रैक्ट। तो the flushing action of urine eliminate bacteria from urethra, यानी जो यूरिन का हमारा फ्लैशिंग एक्शन है वो क्या है, यूरिन यानी, यानी कि बैक्टीरिया को एलिमिनेट कर देता है, बाहर निकाल देता है यूरेथ्रा से। और इसलिए आपने देखा होगा यूरिन कलेक्शन के टाइम पे क्या है, शुरू का जो यूरिन है उसको वॉइड कर देते हैं अपन, Next, the acidic pH of vaginal secretion in females, यानी फीमेल्स के अंदर जो सिक्रेशन है वेजाइना का, उसकी वजह से कैसी पीएच हो जाती है? एसिडिक। ड्यू टू और होती किस कारण है? Due to fermentation of glycogen, यानी ग्लाइकोजन के फर्मेंटेशन के कारण जो उसका फर्मेंटेशन कौन करता है? Lactobacillus rangers, lactobacillus renders vagina free of many pathogen. और इसी वजह से क्या है कि वेजाइना कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, पैथोजन से क्या हो जाती है? फ्री हो जाती है, यानी वो इन्फेक्शन नहीं कर पाते, किल हो जाते हैं। नेक्स्ट क्या है? एंटी बैक्टीरियल सब्सटेंस। तो आपने देखा होगा हमारे ब्लड के अंदर या फिर हमारे सेलुलर मटेरियल के अंदर भी सब्सटेंस प्रेजेंट होते हैं, जैसे प्रोपिडीन हो गया ब्लड के अंदर, वो भी क्या है? बैक्टीरियल को किल करते हैं। सेलुलर फैक्टर और सेल्स के अंदर भी साइटोटॉक्सिन्स होते हैं, वो क्या है? बैक्टीरियाज को, वायरस को, पैरासाइट को किल कर सकते हैं। तो यूरिनरी ट्रैक्ट के अंदर नेचुरल कैसे हो गया कि हमारा फ्लैशिंग एक्शन है जो क्या है यूरेथ्रा का, वो यूरिन के द्वारा क्या है कि बैक्टीरिया को एलिमिनेट कर सकता है, बाहर निकाल सकता है। और वेजाइना की एसिडिक पीएच क्या है? बैक्टीरिया को किल कर देती है, क्योंकि वो एसिडिक मीडियम में ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाते। या कोई भी पैथोजन हो पैरासाइट को भी किल कर सकती है, या फिर एंटीबैक्टीरियल सब्सटेंसेज हो गया या सेलुलर फैक्टर हो गया। तो ये क्या है? सारे हमारी बॉडी के इन्नेट इम्यूनिटी के पार्ट्स हैं, यानी जो क्या है हमें जन्मजात मिले हैं, बाय बर्थ मिले हैं। नेक्स्ट क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनिटी। तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी में क्या है? The resistance acquired by individual during life, यानी ऐसा रेजिस्टेंस, विरोध या ऐसी इम्यूनिटी जो कब मिलती है अपने को? ड्यूरिंग लाइफ, यानी लाइफ टाइम पे मिलती है, यानी जन्म के बाद में मिलती है, जब अपन लाइफ को सर्वाइव करते हैं। It is of two types, यानी क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनिटी आपने देखा था पीछे ग्राफ में कितने टाइप की होती है? दो प्रकार की, एक तो एक्टिव इम्यूनिटी और एक क्या है? Passive immunity. Next देखिए active immunity, it is sub divided into two types, और अपन एक्टिव इम्यूनिटी को फिर क्या है फर्दर डिवाइड कर देते हैं, सब डिवाइड कर देते हैं दो पार्ट्स के अंदर, एक तो नेचुरल और एक क्या है आर्टिफिशियल। तो सबसे पहले तो क्या इम्यूनिटी दो प्रकार में डिवाइडेड है, एक तो इनेट एक एक्वायर्ड। फिर एक्वायर्ड इम्यूनिटी दो प्रकार, दो टाइप्स के अंदर डिवाइडेड है, एक तो एक्टिव और पैसिव। और फिर एक्टिव इम्यूनिटी क्या है दो पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड है वापस फर्दर, नेचुरल और आर्टिफिशियल। तो सबसे पहले अपन क्या देखेंगे, नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी। तो देखिए it is acquired by natural sub clinical और clinical infection. It is acquired यानी नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी क्या कब प्रो, अ, मिलती है अपने को, जब क्या है कोई सब क्लिनिकल या क्लिनिकल इन्फेक्शन होता है।
Such immunity is long lasting, और इस प्रकार की जो इम्यूनिटी है वो क्या है, लॉन्ग लास्टिंग होती है, अपने को ड्यूरिंग लाइफ टाइम के लिए होती है। Person recovering from small pox infection develops natural active immunity, यानी किसी पर्सन के अंदर स्मॉल पॉक्स का इन्फेक्शन हो गया तो स्मॉल पॉक्स का इन्फेक्शन एक ही बार होता है, उसके बाद में क्या है, हमारी बॉडी है जो है वो नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी बना लेती है उसके लिए, और तो क्या है एंटीबॉडीज़ बन जाती हैं जो क्या है लाइफ टाइम के लिए प्रेजेंट रहती है ह्यूमन बॉडी में, इसलिए क्या है स्मॉल पॉक्स का इन्फेक्शन दोबारा नहीं होता। तो नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी क्या है, किससे मिलती है अपने को, क्लिनिकल या सब क्लिनिकल इन्फेक्शन होने पे, और ये क्या है लॉन्ग लास्टिंग इम्यूनिटी, और इसका एग्जाम्पल क्या है, स्मॉल पॉक्स का इन्फेक्शन। नेक्स्ट है आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी। तो it is produced by vaccination, यानी ये किससे प्रोड्यूस होती है, तो वैक्सीनेशन से, यानी क्या है कोई वैक्सीन के द्वारा या फिर इंजेक्ट करवा देते हैं अपन किसी भी वायरस का, किसी भी, अ, मतलब, अ, बैक्टीरिया का या फिर पैरासाइट का कोई पार्टिकल, जैसे उसका एंटीजन हो गया, टॉक्सोइड हो गया, या फिर कोई उसका सब्सटेंस हो गया, प्रोटीन हो गई, वो क्या है इंजेक्ट करवा देते हैं, जिससे क्या है हमारी बॉडी उसके खिलाफ एंटीबॉडीज़ बना लेती हैं। तो it is produced by vaccination, ये किससे प्रोड्यूस होती है, वैक्सीनेशन से। The vaccine are prepare from live और लाइव और killed micro organism and their antigen और toxoid. The vaccine are prepare, यानी वैक्सीन किससे तैयार होती है, लाइव और किल्ड माइक्रो ऑर्गेनिज्म से या फिर एंटीजन या फिर उसके टॉक्सोइड से। नेक्स्ट, किल्ड वैक्सीन को कैसे तैयार करते हैं, तो organism are killed by heat, formalin या अल्कोहल, यानी किल्ड वैक्सीन को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, तो ऑर्गेनिज्म जो है उसको अपन क्या है हीट के द्वारा या फिर फॉर्मेलिन के द्वारा या अल्कोहल के द्वारा अपन क्या है उसको किल कर देंगे। नेक्स्ट है टॉक्सोइड वैक्सीन। तो prepare from bacterial exotoxin inactivated by formalin और बाय एलम, यानी ये किससे प्रिपेयर होती है, तो बैक्टीरिया के एक्सोटॉक्सिन से प्रिपेयर होती है, और एक, उस एक्सोटॉक्सिन को अपन इनएक्टिवेट कर देते हैं, यानी वो ह्यूमन बॉडी में जाके कोई इन्फेक्शन नहीं कर पाता, किसके द्वारा, फॉर्मेलिन और एलम के द्वारा। नेक्स्ट, टॉक्सोइड आर इम्यूनोजेनिक, यानी क्या है वो इम्यूनोजेनिक तो होती है, यानी एंटीबॉडीज तो प्रोड्यूस करती है, बट नॉन टॉक्सोजेनिक, यानी वो टॉक्सीजेनिक नहीं होती, यानी कोई जहर प्रोड्यूस नहीं करती है हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में कोई अदर एक्टिविटीज़ शो नहीं करती। तो आर्टिफिशियल इम्यूनिटी क्या है कि इसको वैक्सीनेशन के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। The vaccines are prepare from live और killed micro organism and their antigen और टॉक्सोइड। और वैक्सीन्स कैसे प्रिपेयर किए जाते हैं, यानी या तो लाइव कोई बैक्टीरिया हो गया है या फिर उसको killed micro organism, killed micro organism को वैक्सीन इंजेक्ट करवा देते हैं या उसके एंटीजन या टॉक्सोइड्स को इंजेक्ट करवा देते हैं। और बॉडी एंटीबॉडीज़ कौन बनाता है, हमारी बॉडी बनाती है उसके खिलाफ।
या फिर किल्ड वैक्सीन को कैसे तैयार करते हैं, तो ऑर्गेनिज्म को किल कर सकते हैं अपन हीट के द्वारा, फॉर्मेलिन के द्वारा या एल्कोहल के द्वारा। टॉक्सोइड वैक्सीन कैसे प्रिपेयर होती है, तो अपन जो एक बैक्टीरियल का एक्सोटॉक्सिन है उसको इनएक्टिवेट कर देते हैं फॉर्मेलिन और एलम के द्वारा, तो उसको क्या है इनएक्टिवेट करके फिर इंजेक्ट करवाते हैं ह्यूमन बॉडी में, और ह्यूमन बॉडी क्या है उसके खिलाफ, उस बैक्टीरिया के खिलाफ फिर एंटीबॉडीज़ बना लेती हैं, आगे वो इन्फेक्शन नहीं कर पाता। Toxoid are immunogenic but non toxigenic, और टॉक्सोइड क्या इम्यूनोजेनिक तो होती हैं, यानी एंटीबॉडीज़ तो फॉर्म करवा देती हैं, लेकिन नॉट टॉक्सोडेन टॉक्सोजेनिक नहीं होती, जहर नहीं प्रोड्यूस करती। जो चिल्ड्रंस के अंदर इंजेक्शन लगते हैं बर्थ के बाद, तो वो कैसे होते हैं, आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी होती है। नेक्स्ट देखिए एग्जाम्पल्स ऑफ वैक्सीन। तो एग्जाम्पल क्या क्या है वैक्सीन के, जैसे लाइव वैक्सीन के अगर एग्जाम्पल देखें, कोई लाइव बैक्टीरिया या पैरासाइट इंटर करवा दिया जाता है, जैसे बीसीजी फॉर ट्यूबरक्लोसिस, तो ये किसका एग्जाम्पल है, लाइव वैक्सीन का। बीसीजी फॉर ट्यूबरक्लोसिस यानी ट्यूबरक्लोसिस के लिए एंटीबॉडीज़ को बनाने के लिए क्या इंजेक्ट करवाते हैं, BCG. Sabin vaccine for poliomyelitis, poliomyelitis के लिए पोलियो के वायरस से बचाने के लिए अपन कौन सी वैक्सीन इंजेक्ट करवाते हैं, Sabin. MMR vaccine for measles mumps rubella, और M R M M R vaccine किसके लिए इंजेक्ट करवाते हैं, मीजल्स मम्प्स रुबेला के लिए। नेक्स्ट है किल्ड वैक्सीन। तो किल्ड वैक्सीन में सबसे पहले क्या है, टैब वैक्सीन है किसके लिए, फॉर एंटेरिक फीवर यानी एंटेरिक फीवर के लिए। Neural and non neural vaccine for rabies, और न्यूरल और नॉन न्यूरल वैक्सीन किसके लिए होगी, रेबीज़ के लिए। हेपेटाइटिस बी वायरस की कोई वैक्सीन होगी, यानी H B S antigen inject करवा के हेपेटाइटिस के खिलाफ अपन एंटीबॉडी बना सकते हैं। साल्क वैक्सीन होगी पोलियोमाइलाइटिस के लिए, या फिर किल्ड कोलेरा वैक्सीन होगी। तो लाइव वैक्सीन के एग्जाम्पल क्या है, लाइव वैक्सीन के लिए तो बीसीजी हो गई, सेबिन हो गई, एमएमआर हो गई। और किल्ड वैक्सीन के एग्जाम्पल क्या है, जैसे टैब टैब हो गई एंटेरिक फीवर के लिए, न्यूरल और नॉन न्यूरल वैक्सीन होगी इसके लिए, रेबीज़ के लिए। हेपेटाइटिस बी वैक्सीन होगी, साल्क वैक्सीन होगी पोलियोमाइलाइटिस के लिए, किल्ड कोलेरा वैक्सीन होगी। ये सारी जो वैक्सीन है, किल्ड या फिर लाइव वैक्सीन, ये किसके अंदर, प्रैक्टिकल के अंदर पूछ सकते हैं, माइक्रो microbiology के अंदर कि किल्ड वैक्सीन किसकी किसकी है, या फिर किल्ड वैक्सीन के एग्जाम्पल दो या लाइव वैक्सीन के एग्जाम्पल दो। नेक्स्ट देखिए कोई बैक्टीरियल प्रोडक्ट, तो बैक्टीरियल प्रोडक्ट का एग्जाम्पल क्या है, जैसे टिटनस टॉक्सोइड हो गया टिटनस के लिए, तो टिटनस का इंजेक्शन लगाते हैं अपन, जैसे क्या है टिटनस का टॉक्सोइड इंजेक्ट करवा देते हैं। डिप्थीरिया टॉक्सोइड हो गया डिप्थीरिया के लिए, तो ये किसका एग्जाम्पल है, बैक्टीरियल प्रोडक्ट्स का।
नेक्स्ट क्या है? मैकेनिज्म। किसकी मैकेनिज्म? तो नेचुरल या सॉरी आर्टिफिशियल और नेचुरल दोनों एक्टिव, दोनों एंटीबॉडीज़ की। तो मैकेनिज्म देखिए एक्टिव इम्यूनिटी की। Active immunity response stimulate both humoral and cell mediated immunity usually in parallel. यानी एक्टिव इम्यूनिटी का जो रिस्पॉन्स है वो सेल मीडिएटेड और ह्यूमोरल इम्यूनिटी दोनों मिलके साथ में क्या है, स्टिमुलेट करती हैं या फिर समांतर चलती हैं, दोनों दोनों इन्वॉल्वमेंट होती है। यानी एक्टिव इम्यूनिटी में ह्यूमोरल इम्यूनिटी और सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी दोनों इन्वॉल्व होती हैं। तो सबसे पहले देखिए ह्यूमोरल इम्यूनिटी क्या है। तो it is antibody mediated immunity. ये कैसी है? एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी होती है, यानी एंटीबॉडी के द्वारा बनाई जाती है। It depends on the synthesis of antibodies by plasma cell. ये किसके ऊपर डिपेंड करती है? इट डिपेंड्स ऑन, वो किसके ऊपर डिपेंड करती है? Synthesis of antibody by plasma cell, यानी प्लाज्मा सेल के द्वारा एंटीबॉडीज बनाने के ऊपर वो डिपेंड करती हैं। Next, this cell products specific circulating antibody which combined specifically specifically with antigen modified their activity. यानी दिस सर्कुलेटिंग दिस प्रोडक्ट, यानी ये जो प्रोडक्ट है, यानी ह्यूमोरल जो एंटीबॉडीज होती हैं वो क्या है, सर्कुलेटिंग एंटीबॉडीज है, सर्कुलेशन में प्रेजेंट होती है और वो किसके साथ, स्पेसिफिक एंटीबॉडी एंटीजन के साथ क्या है, कंबाइंड होती है, यानी स्पेसिफिकली एंटीजन के साथ, कोई स्पेसिफिक एंटीजन के लिए स्पेसिफिक एंटीबॉडी होती है तो उसी एंटीजन के साथ क्या है, कंबाइंड होती है और उसके एंटीबॉडीज़ को, उसकी एक्टिविटीज़ जो है, कार्य प्रणाली जो उसको मॉडिफाई कर देती है, डिजीज़ कॉज नहीं करने देती। तो एक्टिव इम्यूनिटी की मैकेनिज्म क्या है कि इसके अंदर ह्यूमोरल और सेल मीडिएटेड दोनों इम्यूनिटी क्या है, पैरेलल यानी समांतर काम करती हैं, दोनों का इन्वॉल्वमेंट है। ह्यूमोरल इम्यूनिटी क्या है, it is antibody mediated immunity है, किसके द्वारा बनी हुई, एंटीबॉडीज़ के द्वारा, और ये प्लाज्मा सेल के ऊपर डिपेंड है और ये सर्कुलेटिंग एंटीबॉडीज़ है। नेक्स्ट है सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी क्या है, तो it depends on T lymphocyte developed against certain antigen, यानी ये किसके ऊपर डिपेंड है, टी लिम्फोसाइट्स के ऊपर डिपेंड होती है और टी लिम्फोसाइट्स के द्वारा ही डेवलप की जाती हैं सर्टेन एंटीजन्स के लिए, सभी एंटीजन्स के लिए। Next, the cell mediated immunity by sensitize T lymphocyte is important in resistance to chronic bacterial infection. यानी सेल मीडिएटेड जो इम्यूनिटी है, सेंसिटाइज टी लिम्फोसाइट का इंपॉर्टेंट रोल होता है किसके अंदर, इंपॉर्टेंट रोल या इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस शो करते हैं वो क्रॉनिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अंदर। कोई घातक बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो गया तो उस टाइम पे क्या है, टी लिम्फोसाइट उसके खिलाफ एंटीबॉडीज बना देती हैं। तो सेल मीडिएटेड तो किसके ऊपर डिपेंड है, टी लिम्फोसाइट के ऊपर, और ह्यूमोरल किसके ऊपर डिपेंड है, एंटीबॉडीज के ऊपर, और एंटीबॉडीज किसके द्वारा बनाई जाती है, प्लाज्मा सेल के द्वारा।
नेक्स्ट लेक्चर आपका कंटिन्यू रहेगा किसके ऊपर, पैसिव इम्यूनिटी पे, यानी एक्टिव इम्यूनिटी तो आज पढ़ लिया आपने, पैसिव इम्यूनिटी क्या है कल के लेक्चर में देखेंगे। Thanks to all.